हम सबके जीवन में समस्याएँ एक बेहतर विकल्प लेकर आती हैं, लेकिन सही बात यह है कुछ लोग बिखर जाते हैं और कुछ लोग निखर जाते हैं। नमस्कार, मैं विष्णु प्रभाकर, आप सबका Gaon Wale Reporter, और आज आप सबके बीच एक ऐसी ही शानदार कहानी लेकर आया हूँ। एक माँ के त्याग की कहानी है, एक पिता के परिश्रम की कहानी है और एक बेटी के जज्बे और जुनून की कहानी है, जो इसने ज़माने को बताया कि बेटियाँ कमज़ोर नहीं हैं, बेटियाँ लाचार नहीं हैं और बेटियाँ मजबूर नहीं हैं। खास करके पूर्वांचल की बात आती है, पूर्वांचल के आसपास के ज़िलों की बात करती है, तो यहाँ के गार्जियन ये सोचते हैं बेटी है हाई स्कूल का पढ़ा दो, इंटर पढ़ा दो, बीए करा दो, क्योंकि ससुराल जाएगी, शादी हो जाएगी तो अपने घर जाएगी, यह मेहमान बन जाएगी। लेकिन आज आप सबको उस माँ की कहानी बताएंगे, उस बेटी की कहानी बताएंगे जो माँ तो खुद ज़्यादा नहीं पढ़ी लेकिन अपने सपने अपने बेटी के आंखों में देखती रही। एक बाप जो जीवन का कोई मकसद नहीं, सिर्फ मकसद यही कि बेटी को कामयाब बना है। और हमारे साथ खुद बात करने के लिए कुशीनगर जनपद की सल्तनत परवीन पूरे उत्तर प्रदेश के साथ कुशीनगर के बेटियों के लिए आईना बन गई हैं और यूपी पीसीएस में छठवां रैंक उनके घर में है, परिवार में है, माताजी पिताजी। पहले सल्तनत परवीन से बात करते हैं। बहुत बधाई आपको।
बहुत बहुत शुक्रिया सर।
तो आ, कैसा लग रहा है सबसे पहले तो ये बताइए।
अ, ये ऐसी फीलिंग है सर अ, जिसको शब्दों में नहीं पिरो सकते हैं। शब्दों में पिरो देंगे तो ये सीमित हो जाएगा। तो ये अनएक्सप्लेनेबल है बिल्कुल, और बहुत प्यार मिल रहा है यहाँ के लोगों से, बहुत अच्छा लग रहा है सर, बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है।
मैं आपके काफ़ी इंटरव्यू देख रहा था, तमाम मीडिया आपकी बात कर रही थी, लेकिन उस बात में मुझे एक माँ के त्याग दिखा, एक पिता का परिश्रम दिखा, ताकि माँ आमतौर पे इतना रिस्क नहीं लेती है हमारे क्षेत्र में, और आप खास करके उस समाज से आती हैं, ताकि पूर्वांचल की बात कर रहे हैं तो 40% परिवार अपनी बेटियों को हाई स्कूल इंटर सिर्फ इसलिए कराते हैं कि शादी करा देना, ये तो घर की मेहमान है।
जी।
और आपके समाज में, जिस समाज से आप आती हैं, तो इन इस समाज में तो बेटियों को शिक्षा से दूर रखा जाता है। तो माँ का जो त्याग है आपके जीवन में कितना महत्वपूर्ण है?
शुरू से रहा है सर। इनफैक्ट जब मैं पैदा नहीं हुई थी तब से इनका संघर्ष था।
जी।
ये खुद की पढ़ाई के लिए इन्होंने बहुत संघर्ष किया, तो इनको पढ़ाई का बहुत शौक़ था, तो वो हो नहीं पाया था, तो इन्होंने मुझ में अपने सारे सपने पूरे किए।
जी। जी।
तो यहाँ पे हम मेरी शुरू की पढ़ाई यहीं गांव से हुई है।
जी।
कक्षा आठ तक मैंने गांव के स्कूल से पढ़ाई की।
जी।
उसके बाद सर यहाँ पे उतना अच्छा प्लेटफॉर्म नहीं था, उतने अच्छे स्कूल की एक्सेसिबिलिटी नहीं थी, तो इनको लगा कि हमें बाहर चलना चाहिए, तो इन्होंने पापा को मनाया।
हम्म। हम्म। हम्म।
फिर हम एक छोटे से गांव से निकल के एक बड़े शहर लखनऊ में गए, सिर्फ़ और सिर्फ शिक्षा के लिए।
जी जी। जी जी।
तो ये अकेली लेडी तीन छोटे छोटे बच्चों के साथ वहाँ जाके शिफ्ट हुई।
हाँ।
इन्होंने समाज को फेस किया, हम सबको पढ़ाया लिखाया, आज इस काबिल बनाया।
जी जी।
तो ये इनका संघर्ष ही है।
जी, मैं आगे की कहानी जो है माता जी से जानूंगा। देखिए, क्योंकि आपने तमाम मीडिया पे खबरों देखे होंगे कि सल्तनत परवीन बिटिया जो आज पूरे प्रदेश के लिए प्रेरणा बन गई है, लेकिन उस माँ की भी कहानी जानना चाहिए कि ताकि एक घर की जो हाउस वाइफ होती हैं, परिवार से किस तरीके से जब घर से बाहर निकलना होता है तो परिवार, पटीदार, रिश्तेदार, नात, सारी बातें होती, किस तरह से फेस करके लखनऊ पहुंची और इनको अपनी बेटी पे कितना विश्वास था, अटूट विश्वास था। यही कारण है कि आज बेटी ने इतिहास रचा। माता जी प्रणाम सबसे पहले आपको।
आशीर्वाद आपको।
अच्छा ये बताइए, मैं तो बड़ा भावुक भी हो रहा हूँ आपसे बात करते वक्त।
मुझे खुद ही रोना आ रहा, आप मुझे रुलाएँगे ज़रूर।
हाँ कि हाँ, मैं बड़ा भावुक हो रहा हूँ कि ताकि वो दौर हमें बताइए जब कुशीनगर से लखनऊ का सफ़र वो बहुत चैलेंजिंग रहा होगा। घर छोड़कर पति परदेश रहते थे और आप फ़ोन करके बोली कि बिटिया को पढ़ाना है या जैसे भी कुछ बातें हुई होंगी, तो कितना विश्वास था और कहीं ना कहीं वो बड़ा चैलेंजिंग भी रहा होगा ताकि आसपास घर का माहौल ये होगा कि यहीं पे रहना है, यहीं पे पढ़ाना है, खेती बाड़ी करनी है। उस दौर में कितना मुश्किल था बेटी को संभालना, अपने आप को संभालना, परिवार को संभालना।
और जब आप काम को काम समझ के करते हैं तो बोझ बोझ बन जाता है, बट आप अपने काम को एंजॉय करते हैं तो आपके लिए एक वक्त काटने का भी ज़रिया बन जाता है। और मैं शुरू से आपको बता देती हूँ, शायद आप फर्स्ट हैं जिनको मैं बताने जा रही हूँ अभी।
जी। हम्म।
जब ये पैदा हुई थी तो यहाँ पे छोटा सा फूस का घर था, जिसको हमारे यहाँ पलानी बोलते हैं।
अच्छा। पलानी, मड़ई।
हाँ, तो पलानी इस ज़मीन से, इस धरती से इतना नीचे था कि जब बारिश होता था तो पानी उसमें घुसता था और मेरी बेटी भीग ना जाए तो मैं बर्तन लेके पानी को यूँ फेंकती थी, यूँ फेंकती थी।
ओ। हाँ।
तो वहाँ से निकलते निकलते, लेकिन मेरे सपने छोटे नहीं थे।
हम्म।
मेरे सपने उस दिन भी छोटे नहीं थे और मेरे सपने आज भी छोटे नहीं हैं। मेरी एक वसूल है कि आप मुझे कुछ कह लीजिए, मुझे मैं अपनी बुराई भी सुन सकती हूँ, लेकिन अपनी हांडी की बुराई और अपनी बेटी की बुराई बिल्कुल नहीं सुन सकती। तो यहाँ से पढ़ाने के लिए हम शुरू किए, जब पढ़ाई शुरू किए, यहाँ पे हमको लगा कि कोई भी टीचर लाएँ, उस टीचर को ये इतना निचोड़ लेती थी कि वो टीचर चले जाते थे।
जी।
बहुतों को रिक्वेस्ट किया जो मतलब यहाँ के बहुत अच्छे टीचर माने जाते थे, मैं नाम नहीं लूँगी, लेकिन अब वो क्या पता किसी को जेलसी थी या क्या था कि तमाम बच्चों को पढ़ाते थे, या फिर ये ज़्यादा निचोड़ लेती थी कि हमें मूली का इंग्लिश क्या है बताइए।
जी। हम्म। सीखने की आदत थी।
हाँ, पूछना।
जी। <laughs>
आज भी ये कभी-कभी पूछती हैं कि चटनी का आविष्कार किसने किया, चटनी पसंद है ज़्यादा।
<laughs> जी।
तो ऐसी-ऐसी चीज़ें होती थी। फिर मैं औरतों से वो मैसेज देना चाहती हूँ कि आप लोग अपने पसंद का घर बनवा लेती हैं, अपने पसंद का ज्वेलरी अपने हस्बैंड से खरीदवा लेती हैं, तो फिर अपनी बेटी को पढ़ाने के लिए अपने हस्बैंड को मनाने में क्यों नाकाम हो जाती हैं।
जी।
तो ये चीज़ औरतों को करना होगा। दूसरी काम एक और औरतों को ही करना होगा कि आप जो बहू आती है घर में तो आप कहते हैं कि ये दूसरे घर से आई है और मायका वाले कहते हैं कि इस, इसको दूसरे घर जाना है।
हुँ। हुँ।
तो मैं जानना चाहती हूँ कि बेटियों का घर कहाँ है?
हुँ, पहले ही तय कर देते ये तो मेहमान है।
SDM के पास तो घर होगा ना, होगा ना घर।
हुँ, जी, जी, जी। बिल्कुल होगा। बिल्कुल।
तो बेटियों को घरदार बनाएं, ऐसा ना कि हम विदा करें बेटी को तो कह रहे हैं कि ये तो पराई धन है, और ससुराल वाले कहते हैं कि ये पराए घर से आई है।
जी।
तो बेटियां हैं किसकी?
जी, जी। अच्छा ये बताइए हमको अ, ताकि मुझे लगता है अ, श- प्रवीण जी के जीवन में जो सबसे बड़ा रिस्क लिया है वो आपने लिया है।
हाँ बिल्कुल।
और ताकि आप खुद मुझे लगता है कभी आपके हस्बैंड से कभी झगड़े भी हो जाते होंगे।
नहीं, झगड़े नहीं होते थे इन्हों नहीं नहीं, कुछ नहीं।
अ, कभी तू-तू मैं-मैं वाली बात हो जाती होगी? अच्छा ठीक है, उस टॉपिक पे हम लोग नहीं आते। लेकिन एक बड़ा रिस्क था कुशीनगर से लखनऊ निकलना, लखनऊ शिफ्ट होना। मन में कभी ऐसा लगता था ताकि 3 अटेम्प्ट में जो है ये रहते-रहते चूक गईं, तो कभी मन में ऐसा लगता होगा, डर लगता था?
नहीं, काहे का डर? आ, शेर जब शिकार करता है तो कितने बार हिरन है, हिरन को दौड़ाते देखते होंगे आप, पकड़ ही लेता है ना दौड़ा के।
जी। हुँ। जी, जी।
तो एक इनका शिकार था SDM का पद, जिन्हें जिन्हें जिसे इन्होंने हासिल कर लिया।
तो ऐसी माँ होंगी और इस तरह से मैंने इनकी बातें सुन के मैं खुद मोटिवेट हो रहा हूँ, तो मुझे लगता है हर घर में सल्तनत परवीन जैसी बेटियाँ होंगी और अपने मुकाम को पाने में कभी नहीं पीछे हटेंगी। कभी एक ऐसा कुछ वाक़या बताइए, वो दौर बताइए कि कभी ऐसा लगता हो कि अ, जैसे ताकि आम तौर पे अपना जो क्षेत्र है लोगों को ताना मारने की एक आदत रहती है कि एक बार फ्लॉप हो गए, 2 बार फ्लॉप हो गए, बेटी 3-3 बार फ्लॉप हुई और चौथे अटेम्प्ट में निकाली। तो कभी-कभी तो ऐसा लगता होगा कि मन में कुछ टीस तो रहती होगी।
मेरी बेटी की बुराई कोई कर दे मेरे सामने, ऐसा कोई पैदा नहीं हुआ।
इतना विश्वास।
इतना विश्वास। और बच्चों को छोटे से ये समझा रखे थे कि बेटा आप कहाँ हैं मुझे पहले से पता होना चाहिए, मुझे कोई ये ना बताए कि आप कहाँ बैठ के चाय पी रहे हैं, मुझे पता होना चाहिए कि आप वहाँ पे चाय पीने जा रहे हैं।
जी।
तो यही होता है बका।
रिश्तों में एक जो कॉन्फिडेंस जो है। अच्छा अ, तमाम उन माँ के लिए, उन बेटियों के लिए एक मैं संदेश चाहूँगा आपकी तरफ से हो जाए, ताकि आप जिस समाज से आती है, यहाँ बेटियों को शिक्षा से दूर रखा जाता है ज़्यादातर। ज़्यादातर परिवार में बेटियों को जो है प्रारंभिक शिक्षा दी जाती है, 8 पढ़ लो, हाई स्कूल पढ़ लो, इंटर पढ़ लो, बीए पढ़ लो, मदरसा कर लो, उसके बाद क्योंकि शादी हो जानी है। तो आज आपके त्याग, बलिदान और बेटी के परिश्रम की वजह से आज ये इतिहास रचा, आज पूरा कुशीनगर के साथ पूरा उत्तर प्रदेश गौरवान्वित हो रहा है। तो उन तमाम बेटियों के लिए, उन तमाम माँ के लिए आप क्या कहेंगे?
उन तमाम बेटियों से कहूँगी कि बेटी आप लोग गलत कदम कहीं ना उठाएं जिससे माँ बाप का यकीन टूटे। मेरी बेटियां आप लोग इस कदर रहो कि शादी भी हो, पढ़ लिख जाओ, डिग्री मिले ना मिले, आप पढ़ जाओगे तो हमेशा ग्रेजुएट रहोगे।
और इतना सीना तान के बाप भाई चले और ससुराल जाते वक्त अपने बाप भाई के कंधे पे पैर रख के चली जाओ, तुम, तुम्हें विदा करें। और माँ से मैं ये कहूँगी कि बेटी से फ्रेंडली रहें, ऐसा नहीं कि बेटी के सामने ये बात ना करें, बेटी के सामने वो बात ना करें, बेटी को एकदम दोस्त बना के रखें। और मेरी, मेरे सल्तनत से बड़ा कोई और मेरा फ्रेंड नहीं है।
ओके।
और मैं, मेरी परवरिश बहुत ही आ, इस काबिल हुई कि मैं डरती थी, मैं सेवेंथ एट्थ से ही मुझे बुरखा दे दिया गया था और मैं घबराती थी बाहर निकलते हुए।
हम्म। हम्म।
लेकिन ये जो सल्तनत के पापा बैठे हैं, ये शेर हैं और इन्होंने मुझे शेरनी बना दिया।
बंदिशों को हटा दिए।
हाँ, सारे बंदिशों को हटा दिए और मुझे शेर बनाया। जैसे छोटी छोटी कामों से टिकट, रेलवे प्लेटफॉर्म का टिकट आप लेके आएंगी, बाहर का कोई काम है एडमिशन के लिए आप जाएंगी।
अच्छा।
यहाँ के लोग बहुत कहते थे, अपने लोग भी कहते थे कि ये इतना बाहर क्यों निकलती हैं। ये बात मुझे तकलीफ़ होता था, मुझे शर्मिंदगी होती थी, तो मैं इनके अब्बा से कहती थी, तो ये कहते थे कि खुश रहना है तो दूसरे के बारे में सोचना छोड़ दो कि वो क्या सोच रहे हैं।
हम्म।
आपकी अपनी फैमिली, आपका अपना घर और आपकी अपनी बेटी, और बेटी को ही ये फर्स्ट रखते हैं, बेटी को ही।
और मुझे लगता है आज वह जवाब मिल गया और बिटिया SDM बन गई।
हाँ, आज उन सबको जवाब मिला होगा। तो मुझे उन्हें आ, क्या बोलते हैं, उन्हें हमें जलील नहीं करना है। हम ये चाहेंगे कि वो सीख लें कि अपनी बेटियों को नहीं पढ़ा पाए हैं, अपनी बेटी को अगर नहीं पढ़ा पाए हैं तो बेटी की बेटी को पढ़ाएं, बेटा की बेटी को पढ़ाएं।
ठीक है। हम्म।
मुझे भी जब बेटी हुई थी तो मुझे निहसाया जाता था, लेकिन इनके फादर बहुत खुश थे, ये बहुत खुश थे।
हम्म।
शायद जुड़वा बेटा पैदा हो जाता तो इतना खुश ना होते जितना सिंगल बेटी में ये खुश थे।
जी।
और वाकई में 2000 बेटों की ज़रूरत नहीं है अगर सल्तनत जैसी एक बेटी है तो।
वाह, क्या बात है। तो ये कहानी निश्चित ही आप सबको मोटिवेट करेगी, क्योंकि वो तमाम बेटियां जो घर के दहलीज को पार करने के लिए सौ बार सोचती हैं, अगर ऐसे गार्जियन रहे तो निश्चित ही वो इतिहास रचेंगे। माँ की त्याग की कहानी अब पिता के परिश्रम की जुबानी। खुद सल्तनत परवीन के पिताजी से बात करते हैं, ताकि आप आउट ऑफ कंट्री रहते थे और उस समय ठीक ठाक जॉब था आपका, सऊदीया रहना होता होगा, दो तीन साल बाद एक बार गांव आते होंगे।
जी।
तो वो डिसीजन कैसे, कितना टफ था कि सऊदीया छोड़ के लखनऊ शिफ्ट होना है और सिर्फ टारगेट एक ही कि बेटी को पढ़ाई कराना है?
नहीं, सऊदीया जब बेटी हमारी यहाँ से शिफ्ट हुई थी लखनऊ, तो उस टाइम हमने सऊदीया नहीं छोड़ा था, क्योंकि हमारे फादर हैं, ये सब यहाँ से यहाँ भी देखते थे और लखनऊ भी देखते थे।
अच्छा। ओके।
और उसके बाद हम भी आते थे तो हम भी समय देते थे। हमारा बड़ा परिवार है, छः भाई हम लोग, और परिवार सब क्लोज है, तो कोई ना कोई घर पे रहता था, तो उनकी भी देख रेख होती थी।
जी जी।
हमने 2012 में सऊदीया छोड़ा, तब तक हमारे बच्चे जो चोर हो चुके थे।
ओके। जी।
और हम लोग बच्चों के एजुकेशन के लिए यहाँ से घर छोड़ा था। ये नहीं कि हमें जाके लखनऊ में या कोई बिजनेस करना है या वहाँ रहना है, तो जो एजुकेशन बच्चों को चाहिए थी, जो शिक्षा चाहिए था, वो शिक्षा यहाँ नहीं मिल पा रहा था।
जी।
और इन्होंने जो है जब हमारी परिश्रम या जो भी कही है, मेहनत करी है, तो बच्चों ने जो है उन चीज़ों पे खरे उतरे और उस लायक बन के दिखाया कि हम गर्व से कह सकते हैं कि हाँ हम सल्तनत के पापा हैं, हमारी बेटी सल्तनत है, हम उनसे नाम से पहचाने जा रहे हैं अभी इस टाइम।
हुँ। जी, जी। जी, जी। जी, और सल्तनत का नाम अ, उसका आप अर्थ समझिएगा तो सल्तनत का दायरा समझ में आ जाएगा और सल्तनत परवीन ने वो करके दिखाया।
तो हमेशा
अब कैसा लगता है एक बाप के तौर पे और एक गाँव के रहने वाले परिवार से, ताकि गाँव में, खेत में, खलिहान में आपका जीवन बीता है और उस परिवार आसपास का जो माहौल है, तमाम अ, बाप जो हैं बेटियों के लिए बहुत बेहतर नहीं सोच पाते। वो बस यही सोचते हैं बेटी पैदा होती है तो ये सोचते हैं कि 10 लाख दहेज देना है, बेटी की शादी करा देना है, कुछ ज़मीन खरीद के रख दो, शादी होने से पहले बेच देंगे, शादी हो जाएगा, बेटी अपने घर चली जाएगी, झंझट खत्म। आपका जवाब?
नहीं, हम लोग शुरू से ही बेटे और बेटी में कभी फ़र्क नहीं समझे। हमने समझा कि बस ये पढ़ना है, अगर कुछ हम नहीं पढ़ पाए तो हम सोचे कि हमारे बच्चे, चाहे बेटी हो या बेटा हो, ये दोनों जो है शिक्षा हासिल करें और अपने जो भी है अपने सफल करें, अपना आगे बढ़ें। और सपोर्ट यही रहता था कि जहाँ भी रहें आप खुश रहें, बस अपने पढ़ाई में जो अव्वल रहें। हमेशा यही सपोर्ट होता था हम लोगों को। ऐसा नहीं कि हम गांव के हैं तो बस ये बेटी है तो इनको टेंथ पढ़ाइए, शादी के पैसे इकट्ठा करिए और शादी करिए अपनी ज़िम्मेदारी से।
हुँ।
नहीं, ऐसे लगता है कि जैसे गांव में पहले लोग समझते थे कि ये बोझ है, जिस दिन ये शादी करते थे विदाई कर दिए तो सोचते कि अरे सर से बहुत बड़ा बोझ उतर गया हमारे।
बोझ है, राइट। हाँ, बहुत बड़ा बात जी।
तो ये चीज़ हमारे अंदर कभी नहीं थी शुरू से भी। और हमारे घर में जो है अभी पाँच बेटियाँ हैं, छः बेटियाँ हैं, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है ऊपर वाला का। और ऊपर वाला से भी हमेशा ही दुआ किए थे हमने कि क्योंकि हमारी बहन नहीं थी तो जब सल्तनत इस घर में पैदा हुई थी तो इतनी खुशी हुई थी कि क्या बताया आपको। और हम लोगों ने खुशी में सब भाई झूम उठे थे कि चलिए ऊपर वाले ने बहन नहीं दिया मगर एक बेटी दे दिया।
जी, जी।
और बेटी को कभी बेटी रख के नाम ही किसी ने, चाहे सल्तनत इनका नाम ही नहीं घर में, मैंने सब इनको बेटा ही बेटा कहते थे कभी भी।
हुँ। अच्छा।
और आज भी बाहर के लोग भी बेटा ही के नाम से जानते हैं ज़्यादा करके।
अच्छा, अच्छा।
जी। तो
तो आज कैसा लगता है बिटिया ने ये मुकाम हासिल किया?
हाँ, अल्हम्दुलिल्लाह, मैंने इतनी खुशी हो रही कि जिसका शब्दों में आदमी बयान नहीं कर सकता, जो अंदर है वो तो आप देख ही रहे हैं।
जी। जी, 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 जी।
और हमारे क्षेत्र के भी जितने भी हैं, जो भी हैं, उनकी मैंने जब हम लोग इंटर हुए थे अपने क्षेत्र में तो मैंने क्या बताया उनकी जो प्यार और मोहब्बत और लोगों के आंसू, तो वही हम सोच रहे थे कि बहुत बड़ा एक जो है हमारे क्षेत्र की ऋणी हम लोग हैं।
हुँ। हुँ। तो सल्तनत के पिताजी भी बात करते-करते भावुक हो गए और मैं निश्चित ही कह सकता हूँ, सल्तनत ने इस पूरे परिवार के सल्तनत के यादों को हमेशा के लिए ताज़ा कर दिया। और कभी भी जब किसी बेटी की बात होगी इस गांव में, इस ज़िले में, तो सल्तनत का नाम लिया जाएगा, उस माँ के त्याग का नाम लिया जाएगा, पिता के परिश्रम का नाम लिया जाएगा, दादाजी के परिवार के मैनेजमेंट का नाम लिया जाएगा। माताजी से कुछ और बात कर लेते हैं हम, क्योंकि माताजी से बात करके जो है बड़ा प्राउड वाला फील मुझे खुद आ रहा है। जी।
जब मेरी बेटी पैदा हुई थी तो कुछ लोग कहते थे लड़की, बेटी, बेटी, बेटी हुई है, ज़मीन नीचे धंस जाता है।
हम्म।
तो मैं सबसे लड़ तो नहीं सकती थी क्योंकि शादी के जल्दी ही ये हो गई थी, तो मैं एक दुल्हन थी, तो सबको जवाब देना मेरे माँ-बाप ने नहीं सिखाया था।
हम्म।
और ये सिखाया था कि आपको मतलब किसी से करके दिखाना है, बोल के नहीं दिखाना है। तो मैंने नाम इनका शब्बो रखा, बचपन का नाम इनका शब्बो है।
जी।
किसी को ये ना लगे कि ये लड़की है और कोई लड़की कहे ना, क्योंकि ये लोग जो भी लोग थे कहीं के भी, वो बेटी को गिरी हुई नज़र से देख रहे थे।
हाँ, हाँ। जी।
तो हमने नाम इनका शब्बो रखा था, बचपन का नाम इनका शब्बो है। और अभी भी घर में सब लोग तो बेटा ही बोलते हैं, लेकिन बहुत से ऐसे लोग हैं जैसे गांव के चाचू लोग हैं, कुछ भाई बहन हैं जो जिनको ये तो अब नहीं पहचान रही हैं, लेकिन वो लोग पहचान रहे हैं। तो शब्बो शब्बो कल बुला रहे थे, तो ये चीज़ मुझे याद थी, आज मैं अब मैं आपसे शेयर करना चाह रही थी।
हम्म। जी। और जो सब वो नाम लेगा वो समझ जाएगा कि ये मेरे परिवार की बड़ी करीबी बिटिया है और बिटिया खुद। सल्तनत से बात करें, सल्तनत जी आ, ये बताइए, अभी सारी चीज़ें लगातार आप लोगों को इंटरव्यू दे रही हैं, वो पुराने दिन याद आ रहे हैं। माता जी ने हमें शायद वह बात बताया अब तक किसी को जो नहीं बताया था कि फूस का घर था और माँ का वो स्ट्रगल कि बेटी के प्रति प्रेम।
जी। जी।
तो उन बेटियों के लिए आपका क्या कहना होगा? तमाम बेटियां वो चाहती हैं कुछ करना, उनके गार्जियन का सपोर्ट नहीं मिलता है, कभी-कभी वो डर जाती हैं ज़माने की हालत देखकर, क्योंकि एक बेटी हमेशा उसको शुरू से ही जो है डरा दिया जाता है कि तुम बेटी हो यानी तुम कमज़ोर हो। तो ये इस वाक्यों पे क्या कहेंगे आप?
अ, जी सर, ऐसे कॉल कई सारे जगहों पे देखा तो जाता है कि अ, लड़कियों को उनके निक अ, उभरने से पहले उनको दबा दिया जाता है।
जी।
तो मैं उनके लिए यही कहूँगी कि अ, हमारे समाज में ख़ास करके हमारे अ, पूर्वोत्तर अ, एरियाज़ में जो शिक्षा का अभाव है, ये एक बहुत बड़ा रीज़न है इस चीज़ का।
जी।
तो अगर लड़कियां पढ़ लिख जाएँ तो वो इंडिपेंडेंट हो जाएंगी। अगर उन्हें पढ़ने से रोका जा रहा है तो मैं लड़कियों से अपील करूँ कि वो अपने माँ बाप की काउंसलिंग करें, उन्हें समझाएं थोड़ा बिठा के कि शिक्षा एक ऐसा बड़ा हथियार है जिससे आप पूरी दुनिया बदल सकते हो और फिर लोग आपको अ, आके सल्यूट करेंगे अगर आपके पास शिक्षा है तो। तो मैं उनसे कहूँगी अगर पढ़ने से रोका जा रहा है तो आप प्लीज़ आप शांत मत बैठो, आप आगे निकलो, खुद के लिए लड़ना सीखो, खुद के लिए लड़ोगे तभी कोई आपको सपोर्ट भी करेगा। और अ, सबसे बड़ा सपोर्ट सिस्टम परिवार होता है, तो अगर परिवार वाले नहीं मान रहे तो उनको मनाओ, उनका सपोर्ट बहुत ज़रूरी है और तभी आप आगे बढ़ सकते हो। एक चीज़ और अ, मैं कहूँगी लड़कियों से कि आप डिस्ट्रैक्शन से दूर रहो। जितना डिस्ट्रैक्शन से दूर रहोगे और अपने काम पे फोकस करोगे, अपनी पढ़ाई पे फोकस करोगे, तो माँ बाप को भी ये नज़र आएगा कि हाँ मेरी लड़की मेहनत कर रही है। तो वो भी कहीं ना कहीं फिर आप आपके साथ सिंपैथी, आपको प्यार जताएंगे कि हाँ चलो बेटियाँ मेहनत कर रही है तो उसका साथ देते हैं।
जी। अच्छा, अब आप जल्द ही SDM साहिबा बन जाएंगी, तो एक सवाल अ, समाज के लिए, परिवार के लिए अ, किस तरीके से, ताकि जब आप एग्ज़ाम दी होंगी, ज़हन में आया होगा कि मैं डीएम बन जाऊंगी या SDM बन जाऊंगी, उसके बाद मैं समाज के लिए ऐसे, क्योंकि आप अ, समाज के लिए कि हीरो के रूप में काम करेंगी, तमाम लोगों की अब उम्मीदें बनेंगी, तमाम उन गरीब मजबूर मजदूर जो न्याय की उम्मीद लेकर आते हैं, एक प्रशासनिक अधिकारी के तौर पे आपका किस तरह से रवैया रहेगा?
जी। जी। अ, सर जब मैं प्रिपरेशन में आई थी तो अ, मुझे पब्लिक सर्विसेज का एक कॉन्सेप्ट आया था, सिविल सर्विसेज, जिसमें आप पब्लिक सर्वेंट हो तो आपको पब्लिक को सर्व करना है।
हम्म। हम्म।
तो शुरू से मैं मेरा मेरे माइंड में यही था कि मुझे पब्लिक को सर्व करना है और मैं नमाज़ में दुआ भी करती थी तो यही था कि मैं ऐसे लोगों का, मुझे ऊपर वाला मुझे ऐसे लोगों का ज़रिया बनाए जिनकी आवाज़ ऊपर तक नहीं पहुंच रही है या जिनकी एक्सेसिबिलिटी फेयर जस्टिस की तरफ नहीं है या जो अपने जो जो जिस चीज़ के हकदार हैं उन्हें नहीं मिल रहा है।
जी। जी।
तो मैं यही दुआ करती थी कि अगर मुझे इस काबिल समझ रहे हैं मुझे तो एक मुझे एक ज़रिया बनाएं और ऊपर वाले ने ये बात सुन ली। तो मेरा सर शुरू से माइंड में यही रहा है कि मुझे पब्लिक सेवा करनी है और मैं अपना काम जो भी होगा मैं बहुत ईमानदारी से करूँगी और पारदर्शिता से करूँगी।
बहुत धन्यवाद, आपने हमको समय दिया। और हमारे साथ जो है सल्तनत के पिताजी थे, माताजी। और आज का जो वीडियो आप सबको कैसा लगा कमेंट करके बताइएगा। शुरुआत की बात की लाइनों को मैं फिर दोहराता हूँ कि जीवन में जो समस्याएं आती हैं एक बेहतर विकल्प लेकर आते हैं। कुछ लोग जो है बिखर जाते हैं और कुछ लोग सल्तनत परवीन की तरह निखर जाते हैं और उसके पीछे का सबसे बड़ा कारण कि माताजी और पिताजी। तो इस वीडियो में हमारे साथ बने रहने के लिए आप सबका धन्यवाद।